दोस्तो सोचल मीडिया के कई सारे सिंगर ऐसे हैं जो एकदम से ही वाइरल हुए थे और आज वो कहां पर है शायद आपको मालूम भी नहीं होगा जिस तरीके से ये बच्चा जिसने पच्पन का प्यार मेरा भूलना जाना गाया था या फिर कहलो ये लेडी जिन्होंने हमेश रिशेमिया के साथ में तक गाना गाया डूइट सॉंग गाया था काफी दा पॉपॉलर्टी भी इनको मिली थी लेकिन इनकी एक आद वीडियो वाइरल हो गई थी जिसमें अपना अटिट्यूट दिखा रही थी किसी के साथ में सेलफी नहीं खिचा रही थी एकदम से ये जाती आज इनका भी पतानिये कि ये कहाँ पर है और एक और सिंगर था जो गाता था कच्छा बदा मो बहाट बेचा करते थे मुफली लेकिन गाना गाकर बेचा करते ते जिसकी वजय से उनका भी सौंग काफी ज़दा पॉपॉलर हुआ और इनोंने जगे जगे काई सारे इसके बाद में कई सारे लोगों ने इनका फायदा भी उठाया इनसे गाना भी गवाया लेकिन इनका कहना है कि मेरा गाना काफी साथ हो रखा था तो मैंने कर दी एक मिस्टिक मैंने अपना गाना बेच दिया और कई सारे जगे पर गाया भी उस गाने को कई सारी वीडियो बन इसके बाद में और भी जगों से पैसे मिले होंगे जिसके बाद में इनों अगर भी बढ़िया बनवा लिया लेकिन घर का पंगा कुछ यह रहा कि अब इनकी अमीरी जलक ने लगए गाउवा लोग और काई सारे ऐसे रंगदार लोग भी होते हैं मतलब जो बसूली नहीं करत है उस गाने पर आ जाता हूं कच्छा बदाम वाले पर जो कच्छा बदाम वाला गाना था जिनकी वेसे पॉपलर होए थे अब कई जगों पे गाना गाया एक जगे साइन भी करके आ गया उसके पैसे भी ले लिए तो कौपी राइट दूसरे बंदे के पास चला गया जो कि इनको क्लेम कर देता है जब भी यूटूब के ऊपर उस गाने को अफलोड करते हैं क्योंकि अब वो गाना इनका रहान ही इनोंने बेच दिया तो अब यह कह रहे है कि मेरा गाना मुझसे चीटिंग करके ले लिया गया है जब काफिजदा पॉपलर हो रखा था तो मैंने कह यह मेरी जणा हो जाते हैं और मेरी जो नहीं के पास चलिंग होनी चाहिए और उनी के पास میں चलि जाती है तो यह दिककत है मरे साथ में और या उपर से खच्चा बदाम गाने की वज़े से ही मैं इतना पॉपुलर हुआ कि मैंने अपना जोपड़ी वाला घर अच्छा पका बना दिया और उसकी वज़े से आज मैं किराय के घर पे भी रहा रहा हूं और फिलाल के लिए मेरे पास कोई भी काम नहीं है एक काम था जो क अगर आप अपने मुझे कोई चीज खरीद ली तो उसके बात में क्या उस चीज पर मेरा हक रहेगा नहीं रहेगा तो वही सेम बात हो रही है यहां पर मुझे बाबा का ढबा यादा रहा है कि बाबा का यूट्योबर ने काफी ज़ादा पॉपुलर किया था और उसकी रेस्टोनेंट तक खोल लिया था लेकिन रेस्टोनेंट नहीं चला क्योंकि काफीजा था बबाल इन्हों ने क्रिएट कर दिया था उसी बंदे पर काफीजा का ब्लेम डाल दिया थे कि इसने लाखों रुपे की डोनेशन खाली जो मेरे बैंक में आनी थी वह इसके अगर वीडियो पांच महीने चे महीने या एक साल बात कोई देख रहा है तब डाल दे तो वह गलती तो रही थी उसके साथ में लेकिन उसने उस बंदे जिसकी मिलब सारे दिन में कुछ विक्री नी होती थी लाखों में विक्री होनी शुरू करवा दी थी तो मिलब जो बना था वो भी चला गया उसके बाद में वापिस वही पर आ गए जहां से उनने शुरुआत करी थी तो फिलाल के लिए यहां पर कच्छा बदाम वाले इस बंदे का भी यही हाल हो रखा है कि मतलब इसको पैसे जिस गाने के लिए मिले थे अभी भी यह कहता है कि मेरा खाना हालकि इन इका है मैने इका नहीं है लेकिन वह बक चुका है तो अब वह कैसे तुमआरा होगा मैं तुमारे लिए परफॉर्म करूंगा मैं तुमारे यूटुब चैनल पर आके गाऊंगा हाला कि मेरे साब से इनको ऐसा ही लगा होगा कि इनके साथ में यही हो रहा है कि यूटुब चैनल पर जाएंगे वहां पर गाना गाएंगे उसके बदले में इनको पैसे मिलेंगे लेकिन लाख हो वो थोड़ा से जाद हो गया तो फिलाल के लिए चीज़े भी ऐसी हैं कि इन्होंने अपना केस फाइल करने का तेकर रहा है शायद रिपोर्ड वेब बॉर्ड भी करी होगी इन्होंने इंटर्वू में तो खहर बताया है कि मेरे साथ ऐसे ऐसे हो रहा है कि कौन फ्यों जाने मदलब यहाँ पर तो बहुत तकड़ी वाली कि कौन गलत है कौन सही है